Hey everyone, welcome back to my channel. और मेरे चैनल का नाम है Varsha beauty care. दुआ करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज की जो video है वो एक challenge है। मेरी बहुत ही प्यारी सब्सक्राइबर है, बहुत ही प्यारी फ्रेंड है, तो उन्होंने ये challenge मुझे दिया है कि आप अपने बालों में अच्छे से मसाज कीजिए ऑयल से और उसके बाद आप अपने बालों में bun बना लीजिए। मतलब एक challenge है। तो जिन्होंने ये challenge किया है उनकी स्क्रीनशॉट मैं आपको स्क्रीन पर दिखा दूंगी, तो देख लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज का video. सो गाइस, मैं अपने बालों में आज मसाज करूंगी जिस ऑयल से, वो है पैराशूट coconut oil. ये hundred percent pure coconut oil है और ये है टू हंड्रेड एम एल का कंटेनर है। सभी चीज़ें इसके ऊपर मेंशन की हुई हैं, आप देख सकते हैं। तो अभी तक मैंने इसे ओपन नहीं किया है, ये एक्चुअली बिल्कुल न्यू बॉटल है, आप देख सकते हैं। तो मैं इसे ओपन कर लेती हूँ और फिर अपने बालों में अच्छे से मसाज करूंगी। तो चलिए देख लेते हैं। वैसे एक बहुत ही अच्छा लगा है मुझे challenge कि आपको जब आप इस तरह से मुझसे रिक्वेस्ट करते हैं या अगर कोई challenge करते हैं तो रियली गाइस मुझे बहुत अच्छा लगता है और मुझे भी ऐसा लगता है कि वाकई मुझे इस challenge को कर कर देखना चाहिए ताकि मुझे भी एक नया एक्सपीरियंस हो। तो इसीलिए मैं ये challenge करना चाहती थी। बहुत अच्छा लगा मुझे। Thank you so much इस challenge के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये मैंने ऑयल ले लिया है, इसे ओपन कर लिया है। मैं अपने बालों में अच्छे से मसाज करूँगी इस तरीके से अपने फिंगर टिप की हेल्प से। और गाइस मेरा यही तरीका है मसाज करने का, हल्के हल्के हाथों से आप मसाज कीजिए, काफ़ी रिलैक्स फील होता है इससे आपको, आराम भी मिलता है आपके you know थोड़ी टेंशन भी कम होती है, रिलैक्स मिलता है आपके दिमाग को भी काफ़ी। तो इस तरीके से मैंने अपने बालों में मसाज कर ली है, आप देख सकते हैं। और गाइस अगर आप देखना चाहते हैं कि champi किस तरीके से की जाती है, हैवी coconut oiling मसाज अगर आप देखना चाहते हैं मैं आपको कर कर दिखाऊं तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं उस पर भी ज़रूर video बनाऊंगी। अगर आप बोलेंगे तो मैं बना दूंगी। तो ये देखिए मैंने अपने बालों में ऑयल लगा लिया है अच्छे से और बालों में एक बहुत अच्छी चमक भी आ जाती है। वैसे इस तरीके से आप अगर अपने बालों में ऑयल लगा लेते हैं शैम्पू से पहले तो बहुत अच्छी चमक आ जाती है बालों में।
More than lovers, destined to find one another. Like lightning and
तो मैंने सारे बालों में अच्छे से ऑयल को अप्लाई कर लिया है अपने बालों में। और अब मैं यहाँ पर कोम कर रही हूँ, अपने बालों को अच्छे से कंघी कर लूँगी और ताकि कोई भी इसमें टैंगल ना रहे, अच्छे से सुलझा लूँगी अपने बालों को।
can't have one without the other. Wow.
और अब मैं यहाँ पर बना रही हूँ बन, और मुझे एक tight bun बनाना है ताकि मेरे बाल जो है जल्दी से खुल ना जाए, ताकि मैं मेहंदी अप्लाई करूँ तो वो खुले ना और बन मेरा ओपन ना हो जाए। तो ये रबर बैंड की हेल्प से मैं अच्छे से एक tight bun बना लूँगी। तो ये देखिए मैंने बन बना लिया है। और मैंने ये heena पैक रात में ही बनाकर रख लिया था एक्चुअली, ताकि इसमें अच्छे से कलर आ जाए। और इसके लिए भी मैंने अपने चैनल पे video ऑलरेडी शेयर की हुई है कि किस तरीके से हमें heena पैक तैयार करना चाहिए। तो प्लीज़ आप मेरी video की प्लेलिस्ट को एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा, आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी गाइस। बहुत ही अच्छा heena पैक मैंने बताया है बालों में किस तरीके से अप्लाई करना है और कैसे आप अच्छा हेयर कलर कर सकते हैं घर पर ही। तो ज़रूर मेरी video की लिस्ट को चेक करिएगा। तो ये देखिए मैं ये फिंगर टिप की हेल्प से ही, मतलब मैं फिंगर्स की हेल्प से ही अपने बालों में मेहंदी लगा रही हूँ। और गाइज़ ये एक challenge है, तो प्लीज़ आप भी इसे एक challenge की तरह ही देखिएगा। और ये देखिए मैंने अपने बालों में अच्छे से अप्लाई कर लिया है heena. वैसे गाइज़ मैं आपको यहाँ पर एक टिप भी देना चाहूँगी कि ये सिर्फ एक challenge है, तो मैंने challenge के तौर पर इस तरीके से पहले ऑयल लगाया, उसके बाद मैं मेहंदी अप्लाई कर रही हूँ। लेकिन अगर आप मेहंदी का पैक लगाते हैं तो एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि कभी भी आपने अपने बालों में मेहंदी लगाने से पहले ऑयल अप्लाई नहीं करना है, क्योंकि जब हम ऑयल अप्लाई करते हैं तो बालों में अच्छे से मेहंदी का जो कलर है ना वो आ नहीं पाता है। अगर आप कलर करना चाहते हैं मेहंदी से अपने बालों में तो कभी भी अपने बालों में ऑयल मत लगाइएगा मेहंदी से पहले, क्योंकि गाइस ऑयल जो होता है वो अच्छे से आपके बालों में कलर को चढ़ने नहीं देता है, heena के कलर को वो। तो इसलिए आप ऑयल कभी भी अप्लाई मत कीजिए अपने बालों में जब भी आप heena पैक लगाते हैं। बस अपने बालों को अच्छे से वॉश ज़रूर करिएगा और उसके बाद अपने मेहंदी बालों में लगाइएगा। ऑयल बिल्कुल मत लगाइएगा, क्योंकि इससे बालों में कलर अच्छे से नहीं आ पाता है और अच्छे से कंडीशन भी नहीं हो पाते हैं बाल आपके। तो मैं सिर्फ एक challenge था तो इसलिए मैंने पहले यहाँ पर ऑयल लगाया, उसके बाद then मैं यहाँ पर मेहंदी अप्लाई कर रही हूँ। आप देख सकते हैं मैंने लगा लिया है।
Can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.
So guys, आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से मेहंदी को अप्लाई कर लिया है और दुआ करती हूँ आपके challenge पर मैं खरी उतरी हूँ। तो प्लीज़ अगर आपको गाइज़ मेरा ये challenge अच्छा लगा कि मैंने अच्छे से किया है तो प्लीज़ मेरी video को लाइक शेयर करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में जो बेल बटन है इसे प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपसे कोई भी मेरी न्यू video मिस ना हो। आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Facebook और Instagram पे। और गाइज़ अगर आप कोई और चैलेंजिंग video देखना चाहते हो तो प्लीज़ गाइज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं ज़रूर उस पर video बनाऊंगी। मुझे भी बहुत अच्छा लगता है जब आप इस तरह के challenge मुझसे बोलते हैं, कहते हैं, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और गाइज़ मैंने आप लोगों के लिए इतनी मेहनत की है, प्लीज़ गाइज़ लाइक शेयर करना ना भूलें। मेरी video को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरा ये challenge कैसा लगा। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मैं मिलती हूँ नेक्स्ट video में। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.